दोस्तों, इस वीडियो के अंदर जैसा कि आप लोग स्क्रीन के ऊपर चेक कर सकते हो, मैं आपको एक Analog Clock बना करके दिखाऊंगा। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग एक वॉल क्लॉक बनाने वाले हैं जो कि एनालॉग है, सर्कुलर है देखने में, और एक 3D सा लुक आपके सामने आ रहा है। और ये हमारा CSS का Neumorphic इफेक्ट है। बहुत ही आसान है इसको बनाना। वीडियो थोड़ी सी बड़ी हो सकती है लेकिन आप लोगों को बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है इसको देखते हुए, और इंटरेस्टिंग है। आपके लिए एक बहुत ही अच्छा सा प्रोजेक्ट हो सकता है अगर आप स्कूल के स्टूडेंट हो खास करके तो, या फिर आप बिगिनर हो वेब डिजाइनिंग डेवलपमेंट में तो, क्योंकि कॉलेज के फाइनल ईयर प्रोजेक्ट के लिए तो ये सूटेबल नहीं है, ऑब्वियसली बात है, बट एक स्मॉल प्रोजेक्ट बहुत ही अच्छा है ये, और ये फुल्ली फंक्शनिंग और फुल्ली वर्किंग क्लॉक है। यहाँ पे अगर मैं आप लोगों को यहाँ पे टाइम दिखाऊं तो मेरे कंप्यूटर के घड़ी के अनुसार अगर आप यहाँ पे देखो तो यहाँ पे पाँच बज के सात मिनट और तेरह सेकेंड, पंद्रह सेकंड पे जैसे ही आएगा आप देख सकते हो ये मैच कर रहा है। तो बेसिकली ये मेरे सिस्टम का टाइम जो है वो पिक कर रहा है, सिस्टम का टाइम चेंज हो रहा है, उसी के साथ साथ ये एक एक सेकंड आगे आगे अपने आपको शिफ्ट करता जा रहा है। बहुत ही एक अच्छा सा 3D इफेक्ट है। आप चाहो तो येलो की जगह व्हाइट कलर रख लेना, वो भी एक 3D इफेक्ट लेकर के आता है। ये पहली बार नहीं है कि मैंने कुछ ऐसा कराया हो अपने चैनल के ऊपर, इससे पहले भी मैंने एक 3D form बना के दिखाया था आपको Neumorphic इफेक्ट के साथ। इन सारी चीज़ों का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करने वाला हूं, आप देख सकते हो। और बाउंसिंग बॉल भी करा चुका हूं ऑलरेडी मैं। और इसी के साथ साथ अगर मैं आपसे बात करूं तो मैंने यहां पे ऑलरेडी, अगर आप देखो तो ये माउस फॉलो का एनिमेशन भी कराया हुआ है, ठीक है, तो आप इसको भी एक बार चेक कर लेना। At the same time website का लोडिंग एनिमेशन जो होता है हमारा, वेबसाइट का प्री लोडर, जो वेबसाइट खुलने से पहले एक एनिमेशन का इफेक्ट आता है, वो भी ऑलरेडी मैंने बना करके दिखाया हुआ है लोडिंग से पहले का। तो मेक श्योर आप उसको भी एक बार चेक करें। और एक ही नहीं, मैंने बहुत ही अलग अलग इफेक्ट्स यहाँ पे बना करके दिखाए हुए हैं, इसके लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। और क्लिपिंग मास्क का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन है। So without wasting any time directly हम लोग जंप करते हैं यहाँ पे प्रैक्टिकल सेक्शन की तरफ और देखते हैं कि कैसे हम इस चीज को बना सकते हैं प्योर HTML, CSS और JavaScript को यूज करके। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको नहीं भी आता है JavaScript या CSS तो भी ये ट्यूटोरियल आपके लिए ही है, बहुत डिटेल में कराने वाला हूँ। सो, यहाँ पे मैं हूँ अपने फोल्डर के अंदर, और फोल्डर के अंदर मैंने एक फाइल डाउनलोड कर रखा है जो कि है मेरा क्लॉक, और ये एक PNG फाइल है। अगर मैं इसके ऊपर राइट क्लिक करूँ और प्रॉपर्टीज में जाऊँ तो आप चेक कर सकते हो एक PNG है। तो बेसिकली ना ये जो आपको नंबर्स और डॉट्स दिख रहे हैं ना, बस वही है। अभी अगर मैं डायरेक्ट ओपन करूंगा तो कुछ नहीं दिखेगा, ये पूरा ब्लैक हो जाएगा। रीजन इस PNG फाइल है, उसका कोई बैकग्राउंड होता नहीं है तो वो ब्लैक पुट कर लेता है, ठीक है। बट ये बेसिकली ट्रांसपेरेंट है, इसके आर पार कुछ भी नहीं है, सिर्फ नंबर्स है। तो एक बैकग्राउंड की हमें रिक्वायरमेंट पड़ने वाली है, और ये बैकग्राउंड मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे सोशल मीडिया पेज यानी कि Facebook page का लिंक दे दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर लेना, डायरेक्ट लिंक आपको मिल जाएगा, ठीक है, Facebook page के ऊपर जा करके। तो बस आपको एक बैकग्राउंड की जरूरत है। अब यहां पे मैं क्या करने वाला हूं, ये चीज हमें क्रिएट करना है, राइट। तो ये मैंने अपने प्रोजेक्ट के लिए एक फोल्डर बना रखा है और मैं आपको भी रेकमेंड करूंगा कि आप सारा का सारा काम एक फोल्डर में करें।
अब देखो यहाँ पे मैंने क्या किया, नोटपैड प्लस प्लस में मैं काम कर रहा हूँ। आप चाहे तो नोटपैड में करें, वीएस कोड में करें, सबलाइम में करें, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर आप एक बिगिनर है और सच में आप सीखना चाहते हो तो मेरा रिकमेंडेशन रहेगा कि मेरे भाई आप प्लस प्लस पे ही काम करो। बाकी सारे जितने भी होते हैं वो खामखा आपका काम बहुत ज्यादा आसान कर देते हैं, तो फिर आप सीख नहीं पाओगे स्पेलिंग वगैरह, ठीक है। सो यहाँ पे मैंने HTML को स्टार्ट कर दिया है और फाइल में जाके मैं क्लिक करता हूँ सेव एज पे। सेव एज पे करने के बाद अपने उसी फोल्डर के अंदर सबसे पहले तो इस नॉर्मल टेक्स्ट को हटा करके मैं ऑल टाइप कर रहा हूँ और इसका नाम दे रहा हूँ मैं index dot H T M L। आप चाहें तो जो मर्जी नाम दे, लेकिन डॉट के बाद HTML है और इसको आप ऑल टाइप याद से करें और उसके बाद आप इसको सेव करोगे। जैसे ही आप इतना काम करोगे यहाँ पे आपके सामने एक फाइल बन करके आ जाएगा। आपको सिंपली इसको डबल क्लिक करके ओपन कर लेना है अपने ब्राउजर के ऊपर। सो आप चेक कर सकते हो हम यहाँ तक पहुंच चुके हैं, राइट। सो मैं इसको भी इसके साथ शिफ्ट कर लेता हूँ। सो अब हमें इसको यहाँ से यहाँ तक पहुंचाना है। सिंपल सा काम है, इतना कुछ टफ नहीं है। सो फोल्डर के अंदर मेरे पास फाइल बन चुका है ऑलरेडी और आप उसको चेक कर पा रहे हो। एक चीज आपसे और रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको ऐसे ही अच्छे अच्छे और लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। और जरूर मेरे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन को भी एक बार जा करके देखें, बहुत सारे प्लेलिस्ट मैंने कराए हुए हैं एंड ये एनिमेशंस और CSS के इफेक्ट्स CSS के प्लेलिस्ट में ऐड कर दूंगा और प्रोजेक्ट का एक छोटा सा फोल्डर बना करके उसमें भी ऐड कर दूंगा इन वीडियोस को। और लर्न इन वन वीडियो का प्लेलिस्ट भी बना हुआ है मेरे पास, उसके अंदर भी ऐड कर दूंगा मैं, तो मेक श्योर आप उसको जाकर के भी देख लेना अगर आप इन वीडियोस को बहुत बाद में चेक कर रहे हो तो। मैंने गूगल की तरह वेबसाइट बनाना भी सिखाया हुआ है और व्हाट्सएप की तरह एप्लीकेशन बनाना भी सिखाया हुआ है, सो आप इनको भी एक बार जरूर चेक करें, ठीक है। सो कोड में आने के बाद मैं यहाँ पे बेसिक HTML के टैग्स लगा रहा हूँ, तो मैंने यहाँ पे लिखा HTML हेड, और आप कोई भी चीज मिस ना करें वरना हो सकता है आपका कोड ये काम ना करे, ठीक है। और टाइटल टैग को मैंने यहाँ पे सिंपली क्लोज कर दिया। टाइटल मैं इसको प्रोवाइड कर रहा हूं A N A L O G, analog clock by cyber warriors, ठीक है, ये मैंने प्रोवाइड कर दिया। और इसके बाद हमारा हेड टैग जो है वो क्लोज होगा। एट द सेम टाइम यहाँ पे हमें रिक्वायरमेंट है हमारे बॉडी टैग की कि हम बॉडी टैग को स्टार्ट करें और बॉडी टैग को क्लोज करें, और एट द सेम टाइम हमें HTML को भी क्लोज करने की जरूरत है। बेसिक सी चीजें हैं ये। और अगर मैं इसको रिफ्रेश करूं तो आप नोटिस करोगे यहाँ पे analog clock by cyber warriors लिख करके आ चुका है। सो, यहाँ पे मैं डिविजन्स के ऊपर काम करने वाला हूं और CSS के प्लेलिस्ट के अंदर मैंने बहुत डिटेल में समझा रखा है। एक चीज और, जब हम इसको बना रहे होंगे तो हो सकता है एक दो लाइनें या कुछ चीजें आपको ऐसा लगे कि समझ में नहीं आया, या आपको बहुत डिटेल में समझने की अगर ऐसी रिक्वायरमेंट आपको कहीं भी लगती है तो मेरे भाई आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाना, ऑलरेडी JavaScript की पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, CSS की पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है जिसके अंदर मैंने बहुत ही डिटेल में सारी चीजें कराई हुई है, तो आप वहां से भी सीख सकते हो, बहुत डिटेल में है वो सारी चीजें, ठीक है।
सो, ये करने के बाद मुझे यहाँ पे रिक्वायरमेंट है एक डिवीजन की। डिव इज नथिंग, जस्ट एक हिस्सा हम पेज से अलग कर लेते हैं। अलग करने का मेरा मतलब है कि हिस्सा हम डिक्लेयर कर लेते हैं कि ये पर्टिकुलर पोर्शन जो होगा, मान लेते हैं इतना सा एरिया जो होगा हमारा, ये एक डिव है, ठीक है। तो एक हिस्सा हम अलग अलग बनाते हैं बेसिकली। तो ये मैंने एक ओवरऑल एक बड़ा सा डिव बनाया। ना ये डिव क्या करेगा, ये ओवरऑल डिव होने वाला है, ठीक है, सबका बाहर वाला हिस्सा होगा, तो ये हमारा वो डिव कहलाएगा। तो ये मेन है, आप जो मर्जी नाम दे दो इसको, क्लास दो आईडी दो, फर्क नहीं पड़ता। लेकिन क्योंकि हम यहाँ पे JavaScript का भी यूज करने वाले हैं और JavaScript के अंदर क्लास पे डील होता है, आईडी पे डील होता है, डेट्स वाई मैं यहाँ पे क्लास रखने वाला हूँ ताकि हमारा ब्राउजर कंफ्यूज ना हो कि CSS वाली क्लास चलानी है या फिर CSS वाली आईडी चलानी है या JavaScript की आईडी चलानी है। सो इट्स बेटर कि आप यहाँ पे CSS के लिए आईडी ना लिख के क्लास लिखें और बाद में उसको डॉट लगा के एक्सेस कर लें, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कहता हूँ क्लास इक्वल्स टू और मैं इसका नाम दे रहा हूँ कंटेनर। कंटेनर कंपलसरी नहीं है, आप जो मर्जी रखें, फर्क नहीं पड़ता। और इसी के अंदर मुझे और एक डिव की जरूरत पड़ेगी, ठीक। अब इसके अंदर मैं एक डिव बना रहा हूं, डिव जिसका क्लास मैंने दिया है क्लास इक्वल्स टू क्लॉक, ठीक है। एक बहुत बड़ा सा बॉक्स, उस बॉक्स के अंदर एक और बॉक्स जो कि हमारे मेन घड़ी के लिए है, ऑलराइट। और इस बॉक्स को हमें यहां पे क्लोज करना है, तो मैंने यहां पे लिखा डिव। यहां पे आता हूं इसके अंदर। अब इसके अंदर मुझे और तीन बॉक्सेस चाहिए, तीन डिव चाहिए। देखिए ध्यान से समझिए, एक ओवरऑल एक बड़ा सा बॉक्स है, उसके अंदर इस घड़ी का एक बॉक्स है, ठीक है, और उसके अंदर हमारे पास क्या है, हमारे घड़ी के बॉक्स के बाद क्या है, तीन और डिव की हमें रिक्वायरमेंट है। वो क्या होगा, ये जो हमारे ये जो घूम रहे हैं ना ये सुई घड़ी के कांटे, एक आवर्स का हमारा ये है, एक मिनट का सबसे बड़ी वाली सुई है और एक सेकंड की सुई है। ये सब ये सेकंड्स की सुई जो है, जो पर सेकंड आपकी चेंज होती है सबसे बड़ी सुई, उसके बाद आपका आवर्स का, उसके बाद आपके मिनट्स का। तो तीन और डिव हमें चाहिए इसके लिए, ठीक है। तो उस चीज के लिए यहां पे आपको लिखना पड़ेगा डिव और सिंपली आप उसको क्लोज कर दोगे। अब जो पहली वाली डिव है ना, उसकी जो क्लास है, मैंने यहां पे लिखा क्लास इक्वल्स टू, अब क्योंकि ये आवर्स है तो मैं यहाँ पे एच आर लिख रहा हूं और दो बार और इसको पेस्ट करके दूसरा हो जाएगा हमारा मिनट, उसका क्लास मैंने मिनट दे दिया और तीसरे को कर दिया मैंने सेकंड्स, एस ई सी। अब ये जो चीजें हैं ये CSS के लिए है ताकि हम डिजाइन अच्छा बना सके इस चीज का डिजाइन। लेकिन जिस तरीके से ये घड़ी काम कर रहा है ना, वो JavaScript का पार्ट है। तो JavaScript को एक्सेस करने के लिए हम आईडी यूज करते हैं, ठीक है। और ये ऑलरेडी मैंने अपने JavaScript के प्लेलिस्ट में पढ़ा रखा है, आप उसको भी चेक कर सकते हो, बहुत डिटेल में मैंने करा रखा है, ठीक है। सो यहां पे हमें JavaScript के लिए आईडी भी एलोकेट करना पड़ेगा। तो आईडी इक्वल्स टू सेम मैंने कर दिया, इसको भी एचआर कर देता हूं। ध्यान दे ये हमारा CSS के लिए है और ये हमारा JavaScript के लिए है। तो मैं इसको कॉपी कर रहा हूं, पेस्ट एंड पेस्ट, और इसको सेम नाम दे रहा हूं जो मैंने CSS के लिए दिया हुआ है। इसको मैं मिनट कर रहा हूं यहाँ पे और इसको मैं यहाँ पे सेकंड कर रहा हूं। वीडियो बहुत डिटेल में बता रहा हूं मैं आपको, ताकि आपको कहीं भी कोई परेशानी ना आए और आप सही तरीके से इसको बना पाओ। अब तक का काम अगर रिफ्रेश करके देखोगे तो कुछ नहीं मिलने वाला आपको, ठीक है। यहाँ पे कोई खास इंपैक्ट नहीं पड़ेगा इतने से कोड से।
दैट्स इट, हमारा यहाँ पे काम इतना ही था। अब जो हमें काम करना है वो ये है कि हमारे इस फोल्डर के अंदर एक CSS का फाइल बनाना है। एक्सटर्नल CSS का यूज करूंगा मैं यहाँ पे क्योंकि काफी ज्यादा CSS है। सो उसके लिए कुछ नहीं कर रहा हूं मैं, डायरेक्ट फाइल पे गया और न्यू पे क्लिक कर दिया। इतना करने के बाद दोबारा फाइल पे गया और सेव एज पे क्लिक किया और अपने उसी फोल्डर के अंदर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को हटा करके ऑल फाइल सेलेक्ट किया। नाम आप जो मर्जी रख लेना, मैं यहाँ पे स्टाइल रख रहा हूँ, लेकिन डॉट के बाद CSS याद से रखे। एंड इसके बाद आप सेव करोगे। सेव करोगे तो यहाँ पे एक फाइल आएगा। जरूरी नहीं है कि इसका आइकन आपको ऐसा ही देखने को मिले, ये सबलाइम का आइकन है, ये कुछ भी हो सकता है, आपको देखने को पड़ सकता है। मैं राइट क्लिक करके इसको सिंपली नोटपैड प्लस प्लस में ही ओपन कर रहा हूं और डायरेक्टली हम इसकी स्टाइलिंग करते हैं। अब क्योंकि ये एक सेपरेट फाइल है तो ये डायरेक्ट काम नहीं करेगा, हमें इस एक्सटर्नल फाइल को इस पेज पे लिंक करना पड़ेगा, जो कि आप करते हो हेड टैग क्लोज होने से पहले। फर्क नहीं पड़ता आप हेड के बाद करो या टाइटल के बाद करो, बट क्लोजिंग से पहले होना चाहिए वो, ठीक है। अब किसी भी कोने में हो वो, लेकिन हेड पोर्शन के एरिया के अंदर होना चाहिए। तो उसको लिंक करने के लिए आपके पास यहाँ पे लिंक है और यहाँ पे आपको देना है REL। अब इस REL के अंदर आपको क्या लिखना होता है, यहाँ पे आपको प्रोवाइड करना है STYLE style sheet, कि आप यहाँ पे एक स्टाइल शीट जो है वो लिंक करने वाले हो। क्या टाइप है उसका, टाइप इक्वल्स टू, वो हमारा एक टेक्स्ट फाइल है, साथ ही साथ एक CSS का फाइल है। बाहर आता हूं मैं, HREF हाइपर रेफरेंस, अगर आप कहीं और रखा हुआ है तो पूरा पाथ देना, लेकिन मेरा सारा काम एक ही फोल्डर में है और उसका नाम क्या है, style dot C S S। तो ये मैं लिख करके सेव करूंगा। अब मेरी जो एक्सटर्नल फाइल है ये स्टाइल की, वो लिंक हो चुकी है मेरे इस डॉक्यूमेंट के साथ, ठीक है। अब मैं अपने स्टाइल शीट में आ गया और एक बार इसको सेव कर लेता हूं। अब डायरेक्टली मुझे इसका डिजाइनिंग करना है, जो कि मेन काम है इसका। वर्किंग में उतना कुछ खास नहीं है, मतलब उतना कोड नहीं है जितना हमारे इसके डिजाइनिंग में कोड है, ठीक है। सो, मैं यहाँ पे अपने CSS file के अंदर आ रहा हूँ जिसका नाम है style dot C S S, और इसमें हमें बहुत सारा काम करना है। जैसे ही हम इसमें कुछ करना शुरू करेंगे हमारा सारा कुछ रिफ्लेक्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे स्टार लिख रहा हूँ और स्टार का मतलब है मुझे अपने ओवरऑल डॉक्यूमेंट के लिए कुछ चेंजेस करने हैं, ठीक है। बाय डिफॉल्ट कुछ मार्जिन लगे होते हैं, कुछ पैडिंग लगे होते हैं, मुझे उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। तो मैं यहाँ पे कहता हूँ कि भाई जो मार्जिन है उसको जीरो कर दे, जो पैडिंग है उसे भी जीरो कर दे, मुझे ये नहीं चाहिए। और इसी के साथ साथ जो हमारा बॉक्स का साइजिंग होता है, कई बार वो थोड़ा सा ऊपर निकल जाता है, मुझे वो भी नहीं चाहिए। तो मैंने यहाँ पे कहा बॉक्स साइजिंग और बॉर्डर माइनस बॉक्स। ये सारा कुछ मैंने अपने CSS के प्लेलिस्ट के अंदर सेपरेटली पढ़ाया हुआ है। अभी रिफ्रेश करने का कोई फायदा नहीं होगा क्योंकि इससे आपके वेब पेज के ऊपर कोई भी आपको चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। अब मैं यहाँ पे बॉडी का अपना CSS बना रहा हूँ और बॉडी के CSS के अंदर आपको कुछ चीज़ें मैं यहाँ पे चेंजेस करके दिखाता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मुझे इसका बैकग्राउंड कलर चेंज करना है बॉडी का, तो यहाँ पे मैंने स्पेसिफाई किया बॉडी बैकग्राउंड कलर। मैं यहाँ पे HTML के कलर कोड्स का यूज कर रहा हूँ। यहाँ पे मैंने लिखा F F D D zero zero.
ध्यान दें ये जीरो जीरो है, ओ ओ आप इसको ना लिखे। इतना करने के बाद मैंने इसको सेव किया और यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करता हूँ तो ये एक्चुअली येलो तो है बट ये गोल्डन येलो है। नॉर्मल येलो करोगे बहुत गंदा दिखेगा, बट स्टिल आप देख लेना जो कलर आपको सही लगता है। सो, ये मैंने पहला स्टेप जो है वो पूरा कर लिया और ये एक गोल्डन येलो कलर है, तो उसका ये कलर कोड है एंड uh, मुझे ये याद नहीं है, मैंने कलर कोड्स कॉपी में लिख करके रखे हुए हैं, ठीक है। सो, ये वो चीज़ है। तो हमारा पहला स्टेप एक पूरा हो गया और ये जो कलर आपका चेंज हो जाए इसका मतलब आपने CSS को सही से लिंक कर लिया है विद द हेल्प ऑफ ये वाला टैग जो आप यहाँ पे देख पा रहे हो इस लाइन से, ठीक है। वरना आपका CSS फाइल लिंक नहीं हुआ है तो फिर आगे की चीज़ें भी काम नहीं करेंगी। अब इसके बाद अगर आप नोटिस करो तो हमारा सबसे पहला क्लास जो बना हुआ है वो कंटेनर है, उसके बाद क्लॉक है। सबसे पहले हमें कंटेनर की चीज़ें देखनी है, तो यहाँ पे हम एक काम करते हैं। अब क्योंकि यहाँ पे मैंने डॉट लगा रखा है, सॉरी यहाँ पे मैंने क्लास यूज़ किया हुआ है, तो यहाँ पे एक्सेस करने के लिए मैं क्या करूँगा, डॉट लगाऊंगा। कंटेनर क्लास है इसलिए यहाँ पे हम डॉट लगा रहे हैं, ठीक है। तो कंटेनर के अंदर मुझे कुछ चीज़ें करनी है, जैसे कि मुझे इसका विड्थ स्पेसिफाई करना है। तो मैंने कहा कि विड्थ, लेट से मैं इसका जो विड्थ है वो 400 पिक्सल्स कर रहा हूँ और इसका एक हाइट दे रहा हूँ, वो भी मैं यहाँ पे 400 पिक्सल्स दे रहा हूँ। और आपको भी मैं यही रेकमेंड करूंगा कि आप स्क्वायर बनाएं इसको। अगर आपने 800 रखा हुआ है, 800 रखा हुआ है, फर्क नहीं पड़ता, यहाँ भी वही होना चाहिए। ये चीज़ें आपके कंप्यूटर, आपके स्क्रीन और आपके ग्राफिक कार्ड के हिसाब से चेंज हो सकती है, ऊपर नीचे ये वैल्यू करनी पड़ सकती है, ठीक है। बट प्रपोर्शन में रखना है एटलीस्ट उसको कि सही तरीके से तो दिखे। तो इसको मैंने ये कर दिया, मैंने कहा इसका एक बॉर्डर भी रहने वाला है, तो बॉर्डर मैंने कर दिया। लेटेस्ट से अगर मैं इसको वन पिक्सल कर दूं, होप्स वो वन पिक्सल हमें दिखाई देगा। मैंने कहा वन पिक्सल्स सॉलिड ब्लैक, ठीक है। ये करके फिलहाल हम सेव करके एक बार चेक करें कि हमारे पेज के ऊपर एक्चुअली रिफ्लेक्ट क्या हुआ। हमें बनाना ये है, लेकिन अभी बन करके क्या आया है। तो अगर मैं रिफ्रेश करूं तो आप नोटिस करोगे यहां पे आप लोगों के सामने एक बॉक्स बन करके आया हुआ है। दो लाइनें दिख रही होंगी क्योंकि एक ऊपर छुप गया, एक लेफ्ट साइड पे छुप गया। बट स्टिल अगर मैं इसको टू पिक्सल करूं तो थोड़ा बेटर आप लोगों को एक रिफ्लेक्ट देखने को मिलेगा रिजल्ट। सी दिस. तो पहला काम हमारा पूरा हो गया। अब आप बोलोगे इससे हम यहां तक कैसे जाएंगे, बस आप करते जाइए ट्यूटोरियल को फॉलो, सारा कुछ हो जाएगा। सो, ये मैंने कर लिया और ये हमारा मेन कंटेनर है, समथिंग लाइक ये वाला एरिया, ओवरऑल बड़ा सा एरिया, ठीक है। अब ऑब्वियस सी बात है मुझे इसको सेंटर में लेकर के आना है, तो ये तो हमारा कॉमन सेंस ही है कि ये सेंटर में रहने वाला है। सेंटर में लेकर के आने के लिए उससे पहले मैं यहाँ पे एक चीज़ कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं आ गया और इसकी जो पोजीशन है मैं वो स्पेसिफाई कर रहा हूँ। मैंने कहा पोजीशन जो है वो एब्सोल्यूट चाहिए मुझे, ठीक है। अगर मैं ये करके आपको सेव करके यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करके दिखाऊं तो कुछ खास फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो पोजीशन एब्सोल्यूट करना है आपको। अब इसी के साथ साथ मुझे इसको सेंटर में भी करना है, तो आपके पास CSS का एक बहुत अच्छा प्रॉपर्टी है, ट्रांसफॉर्म, आप यहाँ पे लिखेंगे ट्रांसफॉर्म कोलन ट्रांसलेट, ठीक है, T R A N S L A T E, कि आप इसको ट्रांसलेट करना चाहते हो। और ट्रांसलेट इज नथिंग, सेंटर में हम लेकर के आते हैं इसको दोनों एंगल से, हाइट और विड्थ दोनों जगह से। तो उसके लिए मैं कहता हूँ भाई माइनस फिफ्टी पे जा जरा परसेंटेज पे, और विड्थ को भी माइनस फिफ्टी पे ले जा। ये करके अगर आप सेव करके एक बार रिफ्रेश करके चेक करोगे यहाँ पे आकर के, तो आप नोटिस करोगे वो ऊपर चला गया उल्टा, ठीक है, वो जो है वो ऊपर चला गया। खैर फर्क नहीं पड़ता इतना। इसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे अगर आप नोटिस करें तो अगर हम एक बार कोड चेक करें तो आपको ये लगाना है, फिर ये रहेगा आपका, फिर हाइट रहेगा, हाइट के बाद आपको बॉर्डर दे देना है, और वो ऊपर एक्चुअली शिफ्ट हो गया। तो उस चीज़ के लिए हमारे पास जो सोल्यूशन है दैट इज़ कि इसकी लेफ्ट से जो मार्जिन है वो कितनी रहनी चाहिए। अब क्योंकि वो कुछ ज़्यादा ही ऊपर की तरफ खिसक गया है तो आप यहाँ पे 50% लगाओगे और टॉप से भी आपको यही कर देना है। बट मैं टॉप का करने से पहले आपको इतना ही कोड सेव करके चेक कर रहा हूँ, तो ये एक्चुअली जो बाहर चला गया है वो लेफ्ट से आपको सेंटर में देखने को मिलेगा, ठीक है। सिमिलरली आपको टॉप से भी यही चीज़ करना है, तो आप यहाँ पे लिखोगे टॉप और 50%। जैसे ही आप ये करके सेव करोगे तो बेसिकली इन चारों लाइनों की हेल्प से आपका ये पोर्शन सेंटर में आ जाएगा। किसी एक को भी मिस करोगे तो काम नहीं करेगा। लेटेस्ट से अगर मैं पोजीशन को ना लगाऊं एब्सोल्यूट और यहाँ पे आ जाऊं और रिफ्रेश करूं तो आप नोटिस करोगे काम खराब होगा। तो ये चारों बहुत जरूरी है, तो इस तरीके से ही रखें। ध्यान दें, बहुत सारे तरीके हैं CSS में सेंटर को करने को, डिव को सेंटर में लाने का, बट घड़ी की सुई खराब ना हो जाए उस चीज के लिए जो मैं आपको बता रहा हूं, मेक श्योर आप थोड़ा सा वैसा ही रखें। ऑलराइट, सो इसके कारण हमारा ये सेंटर में आ चुका है। अब यहाँ पे कुछ चीजें और हैं। एक तो हमारा ये सेंटर में आ गया। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान दोगे तो मुझे एक घड़ी और बनाना है इसके अंदर, ये तो ओवरऑल है ना, तो इसके लिए मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ। अगर आप हमारे HTML के फाइल में नोटिस करो तो यहाँ पे बना हुआ है क्लॉक। अभी तक जो हमने काम किया वो कंटेनर का था, बड़े वाले बॉक्स का था ओवरऑल। अब हमें जो काम करना है वो क्लॉक के लिए करना है, तो मैं यहाँ पे आ गया। यहाँ पे आने के बाद मैं ज़्यादा कुछ नहीं कर रहा, मैं नीचे तीन चार एंटर मार रहा हूँ ताकि मैं थोड़ा सा स्क्रीन पे भी दिखा सकूँ आपको। यहाँ पे आने के बाद अब मैं उस क्लॉक की स्टाइलिंग कर रहा हूँ, तो मैंने यहाँ पे लिखा डॉट और क्लॉक लगा दिया मैंने, ठीक है। क्लॉक के अंदर क्या करना है आपको, सबसे पहले तो इसका भी आपको एक विड्थ जो है वो स्पेसिफाई करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे लिखा विड्थ 325 पिक्सल्स। अब ये 325 का क्या लॉजिक है मैं आपको समझाता हूँ। और इसके बाद लगेगा आपका हाइट 325 पिक्सल्स। ये भी आपको स्क्वायर बनाना है, प्रपोर्शन में रखना है। और इसके बाद आप लगाओगे बॉर्डर, लेटेस्ट से 2 पिक्सल्स सॉलिड, और ये भी मैं यहाँ पे कर रहा हूँ ब्लैक कलर का। सेव करके एक बार चेक करते हैं कि एक्चुअली वो गया कहाँ। तो अगर मैं रिफ्रेश करूँ तो आप नोटिस करोगे वो इसके ये पेरेंट बन गया बाहर वाला और ये उसका एक चाइल्ड बन गया सब कैटेगरी, क्योंकि डिव के अंदर डिव है ना हमारा।
तो ये वो चीज़ है। अब 325 का क्या लॉजिक है, क्योंकि बाहर जो बॉक्स है वो 400 है और अंदर का बॉक्स उससे छोटा होना चाहिए। बेसिकली बाद में हम इसको सर्कल कन्वर्ट करेंगे, राउंड बनाएंगे, तो ये बाहर का रहेगा और ये उसके अंदर का रहेगा। तो बीच में आपको जितना गैप मेंटेन करना हो ना उतना आप रखना। तो मैंने 400 में से 325 रखा, इट मीन्स मैंने 75 का गैप दिया, राइट। 75 क्या होगा, यहां से 25, यहां से 25, यहां से 25, यहां से 25। तो इस तरीके से बेसिकली हमारा इसका ये लॉजिक बन रहा है। तो मैंने ये चीज़ किया। अगर आप नोटिस कर रहे हो तो ये सही तरीके से है, बट ये हमारा सेंटर में अलाइन नहीं है, राइट। तो इसको भी हमें सेंटर में अलाइन करना है। उसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। यहाँ पे आपने सारी चीज़ें लगा रखी हैं और इसको भी आपको सेंटर में अलाइन करना है। उस चीज़ के लिए आप यहाँ पे करोगे पोजीशन और इसके पोजीशन को आप कर दोगे एब्सोल्यूट। और अगर आप इसको सेव करोगे और यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करोगे तो आप नोटिस करोगे कुछ खास आपको फर्क देखने को नहीं मिलेगा। सो, यहाँ पे आपको करना है ट्रांसफॉर्म, और इससे पहले कि मैं ट्रांसफॉर्म खुद लिखूं, इट्स बेटर कि मैं अगर इसको कॉपी कर लूँ यहाँ से और यहाँ पे ला करके पेस्ट करके सेव कर दूँ और रिफ्रेश करूँ, तो आप नोटिस करोगे ये फिर से वही काम हो गया कि ये भी ऊपर की तरफ चला गया, ठीक है। जब मैंने इसको ट्रांसफॉर्म ट्रांसलेट वगैरह किया तो ये ऊपर की तरफ शिफ्ट हो गया, राइट। सो इसको भी हमें सही करना पड़ेगा, बट एक्चुअली इसे खुद से सही हो जाना चाहिए था और सेंटर लाइन हो जाना चाहिए था। खैर फर्क नहीं पड़ता, उम्मीद करता हूं इससे कोई एरर देखने को हमें नहीं मिलेगा। सो, मैं इसको भी लेफ्ट और राइट से थोड़ा सा अलाइनमेंट प्रोवाइड कर रहा हूं। सो, यहाँ पे जो हमारे ट्रांसलेट वगैरह हैं वो करेक्ट हैं, और यहाँ पे आते हैं हम इसको पेस्ट करके एक बार सेव करके देख लेते हैं। तो जैसे ही आप रिफ्रेश करोगे तो बेसिकली ना वो भी आपका यहाँ आ जाएगा जब आप उसको लेफ्ट और राइट से सही कर दोगे, ठीक है। अब हमने मैक्सिमम काम पूरा कर लिया, ये वाली आउटलाइन हमने बना ली है। अब हमें क्या करना है, ये जो अंदर लिखे हुए हैं हमारी चीज़ें, हमें उसको लगाना है। तो जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा, ये वाली इमेज आप डिस्क्रिप्शन से लिंक लेकर के मेरे फेसबुक पेज से डाउनलोड कर सकते हो, या फिर आप गूगल पे जाना और गूगल पे जाने के बाद आप लिखोगे क्लॉक बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट इमेजेस में, ठीक है। कौन सी फाइल डाउनलोड करोगे, जो पहले से स्क्वायर स्क्वायर दिख रहे हैं उस पर क्लिक मत करना। जो पहले से आपको नॉर्मल दिखाई दे, क्लिक करने पे उसका बैकग्राउंड स्क्वायर स्क्वायर बन जाए, गायब हो जाए बेसिकली। पहले नॉर्मल दिखेगा व्हाइट, बाद में खाली हो जाए, ये आपकी ट्रांसपेरेंट कहलाती है, पीएनजी फाइल कहलाती है। बट मुझे इसकी रिक्वायरमेंट भी नहीं है, सीधी सी बात है, मुझे तो खाली सा चाहिए। तो ऐसे ही मैंने बहुत ढूंढने के बाद, जैसा कि ये एक आ गया यहाँ पे, तो ऐसा ही कुछ मैंने निकाल दिया था जिसमें डॉट वॉट कुछ ना हो, ये आपकी पीएनजी फाइल है बट इसमें अंदर व्हाइट कलर है, तो मुझे ऐसा कुछ नहीं चाहिए, मुझे प्योर ट्रांसपेरेंट चाहिए। तो आप फेसबुक पेज से मेरे डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो वो बैकग्राउंड मुझे यहाँ पे लगाने की ज़रूरत है। तो बैकग्राउंड मेरे फोल्डर में क्या नाम है इसका, इसका नाम है सी क्लॉक बैकग्राउंड। प्रॉपर्टीज में जाके देखें तो डॉट पी एन जी है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आ गया और यहाँ पे मैंने इसको क्या कहा, मैं कहता हूँ, मैं CSS की हेल्प से इमेज लगा रहा हूँ। मैंने कहा बैकग्राउंड यूआरएल, मैं कहा एक इमेज लगेगा, क्या नाम है उस इमेज का, क्लॉक background dot P N G. मैंने कहा ये फाइल आपके केस में जेपीजी, जेपैक ये सब हो सकती है, बट ट्रांसपेरेंट है तो जाहिर सी बात है वो पीएनजी रहेगी। ये करके अगर आप इसको रिफ्रेश करके देखोगे तो वो आ तो गया, बट एक्चुअली इसने काम खराब किया और ये पता नहीं कितने बड़े एरिया में चला गया। मैं चाहता हूँ मेरे इस वाले बॉक्स के अंदर थोड़ा सा ना ये सही तरीके से रहे, समझ रहे हो मेरी बात को? तो हम उसी चीज़ को यहाँ पे अप्लाई करना चाहेंगे। तो मैंने इसको कहा कि भाई जो बैकग्राउंड है ना उसका एक साइज होगा, मैंने कहा थोड़ा सा वो सही करके दे। तो मैंने इसको कहा बैकग्राउंड साइज, और बैकग्राउंड का जो साइज है मैंने इसको कहा कवर रहेगा। अगर मैं इसको ना सेव करके आपको चेक कर रहा हूँ तो आप नोटिस करोगे यहाँ पे वो चीज़ जो है वो अभी भी सही नहीं हुई है। रीज़न इज शायद हमने कोई स्पेलिंग मिस्टेक की है, यस सी ओ वी ई आर। तो अगर मैं इसको सेव करके रिफ्रेश करूँ तो यहाँ पे आप नोटिस करोगे वो सही तरीके से अलाइनमेंट हमें प्रोवाइड कर रहा है, राइट। तो यहाँ पे वो सही तरीके से अलाइन हो चुका है। अब आप नोटिस करोगे मैंने बहुत सारा काम जो है वो पूरा कर लिया है। अब इसी के साथ मेरी कुछ और रिक्वायरमेंट भी है। रिक्वायरमेंट मेरी ये है कि यहाँ पे हमारी सुई बन करके आ जाए, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा इसको सर्कल बना लेते हैं, ठीक है। ये जो हमें यहाँ पे दिख रहा है उसे बेटर है कि हम एक सर्कल में बना ले। जैसे हमारा ये दिख रहा है आपको एक सर्कल बना हुआ है, बाहर भी एक सर्कल बना हुआ है, लेकिन हमारे केस में वो स्क्वायर है, तो उसे भी मैं बनाता हूँ फटाफट से। सर्कल बनाना इतना टफ नहीं है। बेसिकली हमें यहाँ पे बॉर्डर रेडियस को अप्लाई करना है, और हम क्या चाहते हैं तो ये बाहर वाला जो कि हमारा कंटेनर है और ये जो कि हमारा क्लॉक है, बेसिकली मैं डिव के क्लास की बात कर रहा हूँ, इसमें आप आ जाओगे। तो कंटेनर में आप आ जाओगे और यहाँ पे आप लिखोगे B O R D E R minus R A D I U S. Border radius आपको 50% करना है, ठीक है। जैसे ही आप ये करोगे और सेव करोगे, यहाँ पे आके रिफ्रेश करोगे तो आप देखोगे बाहर का जो हिस्सा है वो आपका सर्कल हो चुका है। अजीब लग रहा होगा क्योंकि हमें अंदर वाले को भी यही करना है। तो मैं कॉपी कर लेता हूँ इसको और यहाँ पे मैं क्लॉक के अंदर पेस्ट कर रहा हूँ, तो अब अंदर का जो हमारा सर्कल है वो भी हमारा सही तरीके से अलाइन हो जाएगा। तो आप नोटिस करोगे हमने बहुत सारा काम यहाँ पे निपटा लिया है। अब इसी के साथ मेरी रिक्वायरमेंट है एक शेडो चाहिए हमें। शेडो के ऊपर भी मेरे CSS प्लेलिस्ट के अंदर बहुत डिटेल्ड वीडियो है, मैं आपको रेकमेंड करूंगा आप जा करके मेरे प्लेलिस्ट सेक्शन को देखें, चैनल को, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। मैंने आपको बताया ना, बहुत ही कुछ सीखने को आपको मिलेगा। सो, ये शेडो मैंने बताया आपको 15-20 मिनट की डिटेल्ड वीडियो है, बट यहाँ मैं 1-2 मिनट में उसको वाइंड अप करने वाला हूँ। सबसे बड़े वाले बॉक्स में यानी कि जो मेरा कंटेनर है उसका शेडो मुझे चाहिए, राइट। सो इसका ये शेडो आएगा इसका, तो इसका नाम क्या है हमारा कंटेनर। कंटेनर में मैं आ गया और यहाँ पे आने के बाद मैं कहता हूँ भाई जो मेरा बॉक्स है इसका S H A D O W, इसका एक शेडो लगाना है। अब शेडो की बहुत सारी प्रॉपर्टी होती है, हार्डनेस होती है, स्प्रेड होता है, हमारा कलर होता है, पिक्सल्स होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती है। मैं आपको रेकमेंड करना चाहूँगा आप प्लेलिस्ट में CSS से बहुत डिटेल में सीख सकते हो। तो मैंने कहा 15 पिक्सल्स, Again 15 pixels, 15 pixels, 15 pixels, 30 pixels और इसके बाद आपको देना होता है कलर। तो मैं अप्रॉक्सीमेटली ब्लैक के आसपास का टोन यूज़ कर रहा हूँ और थोड़ा सा येलो टोन भी रहेगा हमारा, ताकि वो थोड़ा सा 3D लुक दे हमें, ठीक है। ये जो ग्लोइंग सा लुक है हमारा, नीचे तो ब्लैक चल जाएगा बट ऊपर हमें ग्लोइंग सा येलो का लुक चाहिए, तो उसके लिए भी मैं कलर कोड का इस्तेमाल कर रहा हूँ, जो कि है हमारा 665800। और इसके बाद कॉमा है, ध्यान दे ये सेमीकोलन नहीं है, वरना आप मिस्टेक ना करें। और एंटर करके मैं थोड़ा सा इसको शिफ्ट कर लेता हूँ टैब दबा करके, नहीं भी करोगे तो कोई बात नहीं है। अब आते हैं हम नीचे की तरफ जो शेडो देना है, क्योंकि अगर मैं इसको रिफ्रेश करूँ, होप सो ये चले, ठीक है। अभी ये काम नहीं करेगा, दूसरी वैल्यू मैं प्रोवाइड करता हूँ पहले इसको। दूसरी वैल्यू दी मैंने इसको माइनस फिफ्टीन पिक्सल, पंद्रह पिक्सल माइनस में, और एक और फिफ्टीन पिक्सल्स मैंने इसको प्रोवाइड किया माइनस में, और एक तीस पिक्सल्स दिया, और इसको मैं एक कलर स्पेसिफाई कर रहा हूँ F F F zero zero semicolon. ध्यान दे यहाँ कॉमा है और यहाँ सेमीकोलन है। सेव करके अगर मैं रिफ्रेश करूँ तो आप नोटिस करोगे शेडो अप्लाई नहीं हुआ। ना इसके बहुत सारे रीजन हो सकते हैं, हम देख लेते हैं यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है। Box shadow S H A D O W, और यहाँ पे मेरे को जितना दिख रहा है सब कुछ परफेक्ट है, बट स्टिल ये काम नहीं किया। यहाँ पे ये रहेगा आपका 15 पिक्सल्स, 15 पिक्सल्स, 30 पिक्सल और हैशटैग में आपका 665800। ये भी ठीक है, मुझे यहाँ पे भी कोई एरर नहीं दिख रहा। आई थिंक सेव का कुछ प्रॉब्लम है या क्या है पता नहीं, बट अगर मैं रिफ्रेश करूँ तो शेडो वो रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा। ऑल राइट, सो ये जो मैंने बॉर्डर लगा रखी है, जरा इसको हम जीरो करके देखें क्या प्रॉब्लम है। मैं सेव करके यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है, तो शेडो हमारा अप्लाई नहीं हुआ। सो, यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करते हैं हम इसे, तो नॉर्मल बॉर्डर वापस आ गया हमारा। अब शेडो में कुछ प्रॉब्लम प्रॉब्लम है। नाउ यहाँ पे मैंने सिर्फ पांच वैल्यू प्रोवाइड की है, एक्चुअली एफ आपका चार बार रहेगा और मैं उसको सेव कर लेता हूँ। इतना करने के बाद मैं रिफ्रेश अगर करूँ तो आप नोटिस करोगे एक शेडो और ग्लोइंग सा इफेक्ट आपको देखने को मिलता है। यहाँ आपका येलो टोन है लेकिन पीछे वाले से वो लाइट है, और यहाँ आपका अप्रॉक्सीमेटली ब्लैक का एक सॉफ्ट सा टोन है। ये अच्छा नहीं लगेगा, ऑब्वियसली बात है, इसका आउटलाइन जो है हमें हटाना पड़ेगा, जरूरत नहीं है। आप चाहे तो इस पूरे कोड को डिलीट मार सकते हैं या कमेंट आउट कर सकते हैं। खैर मैं यहाँ पे कमेंट आउट कर रहा हूँ क्योंकि बाद में आप लोग कोड करोगे। और ये करने के बाद मैंने इसको सेव कर दिया और यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करूंगा तो ये ग्लोइंग सा लुक देगा, बहुत अच्छा सा। अगर आप नोटिस करो तो यही वो चीज़ है जो कि हमने पूरा कर लिया। ऑब्वियसली बात है मुझे अंदर वाले को भी शेडो देना है तो उसको भी अप्लाई कर रहा हूँ मैं यहाँ पे। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं डायरेक्टली इसी को कॉपी कर रहा हूँ क्योंकि एग्जैक्ट हमें यही करना है, और क्लॉक वाले में आकर के मैं पेस्ट कर देता हूँ। लेकिन एक्चुअली इसमें एक प्रॉब्लम आएगा, अगर आप ये करके रिफ्रेश करोगे और सेव करोगे और यहाँ से मैं इसको अगर बॉर्डर को कमेंट आउट करूँ तो आप नोटिस करोगे एक्चुअली शेडो तो आ गया बट वो वाली बात नहीं बनी, ये ऊपर की तरफ उभर करके सामने आ गया, बट कि हमें वो अंदर की तरफ चाहिए। अगर आप नोटिस करो तो राइट, ये ऊपर की तरफ नहीं चाहिए। इसके लिए भी मैंने CSS के अंदर सिखा रखा है, कुछ नहीं करना, यहाँ पे जाकर के इंसेट लिख देना, वो अंदर की चला जाएगा, अंदर की तरफ चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आकर के आपको बस इंसेट अप्लाई कर देना और यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करोगे तो वो अंदर की तरफ चला जाएगा। उम्मीद करता हूँ मेरे भाई किसी को भी अब तक कोई डाउट नहीं आया होगा। अब अगर आप नोटिस करो तो हमने बहुत सारा काम पूरा कर लिया।
मैक्सिमम काम हमारा डिजाइनिंग पूरा हो चुका है, बस हमारी ये तीली है, ये जो सुई बची है घड़ी के नीडल्स, ये बचे हुए हैं हमारे डायल्स जो होते हैं घड़ी के, क्लॉक के, और इसकी वर्किंग बची हुई है। तो हम डायरेक्टली पहले तो ये जो छोटा सा डॉट बना हुआ है ना हमारे पास, ये बीच में एक सर्कल, उसको बनाते हैं और इसकी एक आउटलाइन करते हैं, और उसके बाद जरा हम इसके सुई को बनाते हैं घड़ी के, ठीक है। तो हम इस जगह पे अब वो अप्लाई करने वाले हैं। तो इसके बाद अगर आप HTML में जाओगे तो क्लॉक का काम, इन दोनों का काम हमने पूरा कर दिया। कुछ और चीज़ें हैं वो हम आगे करेंगे। अब जो हमारे पास चीज़ें बची हुई है वो है आवर, मिनट एंड सेकेंड, और क्लॉक में भी हम कुछ चेंजेस और करने वाले हैं। सो दोबारा से मैं CSS वाली फाइल पे आ गया और CSS वाली फाइल में आने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करता हूँ मैं, और यहाँ पे मैं बना रहा हूँ डॉट एच आर आवर्स वाला जो हमारा सुई है ना, उसकी एक स्पेस क्रिएट करते हैं यहाँ पे। तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, आप सिंपली यहाँ पे लिखोगे विड्थ, इसका हमें विड्थ कितना रखना है। तो जो आवर्स वाली सुई होती है वो एक्चुअली आपकी छोटी सी होती है। अगर मैं आपको यहाँ जा करके चेक कर रहा हूँ तो ये जो सुई है ना हमारी, ये वाली सबसे छोटा वाला यही होता है। उसके बाद रहता है हमारा मिनट्स वाला, और उसके बाद सबसे ज़्यादा जो होता है एक्चुअली वो आपका सेकेंड्स वाला होता है, राइट। तो इस हिसाब से आपको हाइट और विड्थ को अलाइन करना है। सो, यहाँ पे मैं कहता हूँ भाई 150 पिक्सल्स इज सफिशिएंट, और जो आपकी हाइट रहेगी वो मैंने इसको स्पेसिफाई किया 150 पिक्सल्स। नाउ ये बेसिकली मैं डिव की अलाइनमेंट कर रहा हूँ, अभी सुई बनाना शुरू नहीं किया मैंने। जैसे हमने कंटेनर को स्क्वायर बनाया वैसे हम इसको भी स्क्वायर बना रहे हैं। मैं यहाँ से इसको कॉपी कर रहा हूँ, पेस्ट एंड पेस्ट। पहला हमारा आर का है, दूसरा हमारा एम आई एन मिनट्स का है जो कि हमने इस जगह पे लिखा हुआ है, और तीसरा जो हमारा है वो हमारा सेकेंड्स का है जिसके लिए हम एस ई सी लिखने वाले हैं, ठीक है। तो डेढ़ सौ कर दिया मैंने, और दूसरे वाले को मैं यहाँ पे ढाई सौ कर रहा हूँ क्योंकि ऑब्वियसली बात है वो थोड़ा सा बड़ा सुई रहने वाला है, तो 250 इज सफिशिएंट। नॉट 250, 200 करते हैं हम लोग क्योंकि एरिया हमें थोड़ा सा ज़्यादा कंज्यूम करना है। और सेकेंड्स की सुई सबसे बड़ी होती है तो उसके लिए मैं 250 का एरिया कंज्यूम कर रहा हूँ, ठीक है। ये करने के बाद मैंने इसको सेव किया और रिफ्रेश करके यहाँ पे अगर आपको चेक कराऊंगा तो कुछ खास आपको देखने को मिलेगा नहीं, बट थोड़े बहुत चेंजेस हुए हैं कहीं ना कहीं, राइट। सो ये आपको ऐसा नहीं दिखने वाला, हमें इसकी सबकी अलाइनमेंट करनी है तो हर एक को लिखने से अच्छा है कि मैं कॉमन सी CSS बना लूँ। कॉमन CSS कैसे बनेगी, dot H R comma space, space नहीं भी दोगे तो कोई चक्कर नहीं है, dot minutes comma space dot seconds, ठीक है, आवर्स मिनट्स एंड सेकेंड्स, इन तीनों की स्टाइलिंग मैंने कहा भाई कुछ चीज़ें कॉमन है इसीलिए मैं इस जगह पे करना चाहता हूँ। अब क्या कॉमन चीज़ है, तो मैंने इसको कहा इसकी जो पोजीशन रहेगी सुइयों की, अब पोजीशन वगैरह लगाने से पहले भी मैं यहाँ पे कुछ चीज़ें और करा देता हूँ, जैसे कि हम इसकी अगर हाइट और विड्थ लगा दें या हम इसका एक बॉर्डर लगा दें तो आपको लोगों को बेटर शो हो जाएगा। तो मैं एक काम कर रहा हूँ, सबसे पहले तो यहाँ पे B O R D E R मैंने यहाँ पे लगाया border, let us say two pixels and S O L I D solid and black.
सेव करते हैं, यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करते हैं, तो आप नोटिस करोगे वो एक के नीचे एक आएगा और ये ऐसा ही आना चाहिए। अगर ऐसा नहीं आया है तो मेरे भाई आपने CSS में कुछ गलती की हुई है, ठीक है। तो वो ऐसा आ गया हमारा, एक के पीछे एक आ गया नीचे की तरफ, राइट। सो बॉर्डर मैंने लगा दिया और इसको वन पिक्सल्स कर देता हूँ क्योंकि दो पिक्सल बहुत ज़्यादा हो जाएगा और वैसे भी हमें इसको हटाना है बाद में। तो ये आपका कुछ ऐसा आ जाएगा। अब एक्चुअली ये एक के नीचे एक है, मुझे एक के नीचे एक चाहिए ही नहीं, मुझे तो ये एक के अंदर एक चाहिए। तो पहले तो मैं इसका पोजीशन स्पेसिफाई करता हूँ। तो मैंने इसके पोजीशन को कहा एब्सोल्यूट। अब एब्सोल्यूट जैसे ही आप करोगे ना, और अगर आप इसको सेव करके यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करोगे तो ये एक के साथ में एक आएगा, ठीक है। ये एक के बाद एक आएगा, ऐसा नहीं आएगा आपका डायरेक्टली, डोंट वरी, ये एक के साथ एक आएगा। जैसा नीचे नीचे शिफ्ट हो गए थे ना, ये एक के साथ एक आ जाएंगे। कहीं ना कहीं कुछ मिस्टेक है, वो क्रॉस चेक करना पड़ेगा, देखते हैं अगर कुछ मिस्टेक हुआ तो। बट उससे पहले मैं यहाँ पे करता हूँ, इसको एब्सोल्यूट करना है हमें, और एब्सोल्यूट करने के बाद हमें जो इसका डिस्प्ले है, D I S P L display, हमें इसका फ्लेक्स करना है, ठीक है। जो हमारा आवर्स ये सब है, इसका हमें डिस्प्ले फ्लेक्स करना है। और इसी के साथ साथ आपको इसका जस्टिफाई कंटेंट जो होता है, जस्टिफाई कंटेंट ये आपको सेंटर कर देना है। जब आप ये करके सेव करोगे और यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करोगे तो आप नोटिस करोगे कुछ खास फर्क आपको देखने को नहीं मिलेगा ना। इतना करने के बाद मेरी रिक्वायरमेंट क्या है, ये जो मेरे अंदर बॉक्सेस बने हुए हैं ना, आपके केस में ये साइड साइड में हो सकते हैं, तीनों आ जाए, वैसा ही आना चाहिए था। मैं चाहता हूँ ये बिल्कुल सेंटर में आ जाए, तो उसके लिए मुझे इसके पेरेंट वाले में जाना पड़ेगा जो कि हमारा क्लॉक नाम से है। और इसमें आने के बाद मैं यहाँ पे लास्ट में आ रहा हूँ, और इतना लास्ट में भी नहीं, मतलब इस जगह पे आकर के मैं यहाँ पे भी कुछ चेंजेस करूँगा। जैसे कि मैं यहाँ पे लिख दूंगा हमारा डिस्प्ले चाहिए मुझे फ्लेक्स, ठीक है, डिस्प्ले हो जाएगा हमारा फ्लेक्स, और उसके बाद हमारा जो जस्टिफाई कंटेंट रहेगा वो सेंटर रहने वाला, display flex justify content centre. इतना करके अगर आप सेव करके रिफ्रेश करोगे तो ये इस तरफ से सेंटर में शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये इस तरफ से सेंटर में शिफ्ट हो गया, और इसके बाद आपको लिखना होगा अलाइंग आइटम्स। यहाँ पे आप लिखोगे अलाइंग आइटम्स और ये भी आपका यहाँ पे सेंटर रहने वाला है। अलाइंग आइटम सेंटर करने के बाद आप रिफ्रेश करोगे तो ये ओवरऑल बीच में आ जाएगा, ठीक है। तो ये हम कुछ उस स्टेप तक पहुंच चुके हैं कि हम इसको ओवरऑल बीच में लेकर के आ सके, ठीक है। हम उस स्टेप तक पहुंच चुके हैं सक्सेसफुली और ये सही तरीके से आ गया। खैर ये तो वर्किंग बनाने के बाद में मालूम पड़ेगा। आपके केस में अगर साइड साइड में आया है तो वेल एंड गुड है, और वैसा ही हमें एग्जैक्ट चाहिए भी होता है ना। इसके बाद मुझे यहाँ पे एक सर्कल बनाना है छोटा सा, जो कि आप डॉट यहाँ पे चेक कर पा रहे हो, मुझे ये बनाना है, राइट, क्योंकि मेरे बॉक्सेस बन करके तैयार है और मुझे उन सर्कल्स के ऊपर थोड़ा सा काम करना पड़ेगा। सो, उसके लिए मैं आ रहा हूँ डायरेक्ट सबसे नीचे, जहाँ पे हमने आवर्स, मिनट्स और सेकंड बना रखे हैं। इसके नीचे आने के बाद मैं इसको कुछ कहता हूँ, मैंने कहा डॉट जो मेरा क्लॉक है, और मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ, ये जो आप चेक कर पा रहे हो मैंने यहाँ पे लगाया है दो बार कोलन, दो बिंदी जो हमारा होता है, ठीक है। और CSS के अंदर हम इसे सूडो एलिमेंट कहते हैं। तो मैंने यहाँ पे किया बिफोर, और थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर देता हूँ और इसको मैंने यहाँ पे क्लोज कर दिया। इसके अंदर कुछ चीज़ें हमें करनी है। सबसे पहला तो हमें कंटेंट क्या रखना है इसके अंदर। मैंने कहा भाई कुछ नहीं रखना, खाली रहेगा वो। ये करके मैंने एंटर प्रेस किया और इसकी हाइट कितनी होने वाली है, हाइट, विड्थ, ये सारी चीज़ें हमें सेट करनी है, ठीक है। तो ये मैंने कहा इसकी हमें हाइट देखो, ये आपके कंप्यूटर के हिसाब से चेंज कर लेना थोड़ा बहुत। मैं मेरे कंप्यूटर के अकॉर्डिंग, मेरे डिस्प्ले के अकॉर्डिंग मैं टेन पिक्सल्स कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे में कोई ग्राफिक कार्ड नहीं है। और एट द सेम टाइम मुझे इसमें विड्थ की रिक्वायरमेंट भी है, डब्ल्यू आई डी टी एच, तो विड्थ मैंने स्पेसिफाई किया, वो भी मैंने दस पिक्सल्स का रखा। जैसे ही आप इसको सेव करोगे, सबसे पहले तो आपको इसका एक कलर देना पड़ेगा। सो आपको यहाँ पे देना है बैकग्राउंड कलर, मैं यहाँ पे ब्लैक रख रहा हूँ। ये करके आप अगर सेव करोगे और यहाँ पे आकर के अपने डॉक्यूमेंट पे रिफ्रेश करोगे और जूम करके देखोगे तो एक स्क्वायर बॉक्स आपको देखने को मिलता है, ठीक है। हमें ये स्क्वायर नहीं चाहिए, हमें तो ये सर्कल चाहिए एक्चुअली। तो हम जरा सर्कल करते हैं इसको। इसके लिए भी कुछ नहीं करना हमें, हमें सिंपली यहाँ पे इसको बॉर्डर रेडियस प्रोवाइड कर देना है, ठीक है। बॉर्डर रेडियस मैंने कहा फिफ्टी परसेंट और मैंने इसको सेव किया। सेव करके इसको रिफ्रेश करता हूँ तो ये सर्कुलर बन चुका है और मैं इसको हटा देता हूँ, ठीक है। अब अगर मैं इस वाले को जूम करके दिखाऊं तो एक व्हाइट कलर की एक लाइनिंग भी बनी हुई है, आउटलाइन भी है, वो भी हमें इसमें बनाना पड़ेगा, जो कि हमारे में अभी नहीं है। तो उस चीज़ को करने के लिए कुछ नहीं करना आपको, आपको नॉर्मल सा एक बॉर्डर लगा देना है। मैंने कहा border let us say two pixel and solid white colour का मैंने कहा एक बॉर्डर लगाना है मुझे, ठीक है। ये करने के बाद मैं सेव कर रहा हूँ और यहाँ पे आके रिफ्रेश कर रहा हूँ तो आप नोटिस करोगे व्हाइट कलर का आपके सामने एक बॉर्डर बन करके आ चुका है। नाउ अब हमारा बहुत सारा काम खत्म हो चुका है और हमें बनाना है ये डायल्स, घड़ी के सुई, तीलियां बनानी है हमें। ये बारी बारी हम सबको बनाते हैं और हमारे पास बॉक्सेस बन करके रेडी है उस चीज़ के लिए। नाउ इसके लिए भी ज़्यादा कोई कलाकारी नहीं है, हमें सिंपली कुछ नहीं करना ज़्यादा। हम सिंपली क्या करने वाले हैं, सबसे पहले तो यहाँ पे आ जाएंगे नीचे और यहाँ पे आने के बाद मैं बना रहा हूँ dot H R colon colon pseudo element जो मैंने आपको बताया, और इसमें मैंने लगाया बिफोर, और इसकी कोडिंग मैं यहाँ पे स्पेसिफाई करता हूँ जरा कि जो मेरा आवर्स है उसका सुई हमारा कैसा रहने वाला है। सबसे पहले तो मैं उसकी पोजीशन स्पेसिफाई करता हूँ कि भाई जो उसकी पोजीशन है वो एब्सोल्यूट रहनी चाहिए और उसका एक कंटेंट भी होगा, जाहिर सी बात है। तो मैंने कहा इसका कंटेंट भी कुछ नहीं चाहिए मुझे, खाली रहेगा वो, डबल कोट यूज़ कर लेना, सिंगल कोट की जगह कोई फर्क नहीं पड़ता। पोजीशन दे दिया मैंने, कंटेंट दे दिया, और इसके बाद चाहिए मुझे उसका विड्थ कि एक्चुअली उसकी थिकनेस, उसकी मोटाई कितनी होगी। मैंने कहा आठ पिक्सल्स is sufficient, eight pixels हमारा बहुत है। और जो हमारा आवर्स का सुई होता है ना वो थोड़ा सा छोटा होता है सबसे, तो 75 पिक्सल्स बहुत ज़्यादा है। बेसिकली मैं किसकी बात कर रहा हूँ आपको बताता हूँ मैं। यहाँ पे आकर के जो ये वाली सुई है वो छोटी होती है, विड्थ आठ है और लंबाई इसकी 75 पिक्सल्स रहेगी मैं कहता हूँ, ठीक है। तो जो इसकी हाइट है वो मैंने कह दिया, ठीक है। जो हमारी हाइट रहेगी वो 75 पिक्सल्स रहने वाली है। ये करके मैं सेव करता हूँ और यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करता हूँ तो कुछ खास देखने को नहीं मिला क्योंकि मैंने अभी तक कोई कलर नहीं लगाया इसके अंदर। तो यहाँ पे मैं कहता हूँ भाई एक बैकग्राउंड कलर भी जरा हो जाए, कौन से कलर का, ब्लैक कलर का। तो मैंने कहा एक ब्लैक कलर का बैकग्राउंड कलर रहेगा इसका। यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करता हूँ सेव करके, तो आप देखोगे वो सेंटर में आ गया ना। सेंटर में इसलिए आया है क्योंकि हमने डिस्प्ले फ्लेक्स वगैरह लगा रखा है। हो सकता है अगर आप डिस्प्ले फ्लेक्स लगाना भूल जाओ तो आपके केस में वो इस जगह पे चिपक करके आए और दूसरी सुई आपकी इस जगह पे आए और तीसरी सुई आपकी इस जगह पे आए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो तरीका भी सही है। मैंने फ्लेक्स पहले लगा दिया और पोजीशन एब्सोल्यूट पहले कर दी मैंने, समझ रहे हो इस बात को, मैंने वो चीज़ें पहले कर दी है इस जगह पे। जैसे कि अगर मैं इसको यहाँ से कंट्रोल एक्स करके सेव करूँ और हटा दूँ तो आप देखोगे जो मैंने कहा था ना वो साइड साइड में आना चाहिए था, वो देखो अब आ गया, ठीक है। तो ये चीज़ें कह रहा हूँ मैं आपको। और अगर मैं इसको डिस्प्ले फ्लेक्स वगैरह हटा दूँ, कंट्रोल एक्स से सेव करूँ, यहाँ पे आऊँ, रिफ्रेश करूँ, तो आप देखोगे अब वो इस जगह पे आया है, ठीक है। और यही चीज़ मैं आपको कह रहा था, चलो उसी के अकॉर्डिंग हम करते हैं कि ये ऐसा आपका आएगा। और ये मैंने कह दिया तो मेरी एक जो सुई है ना वो बन करके तैयार हो चुकी है, ठीक है। अब ये जो सुई है ये सबसे पीछे रहती है एक्चुअली घड़ी के अंदर भी, तो यहाँ पे मुझे लगाना पड़ेगा जेड इंडेक्स। तो यहाँ पे मैंने कहा जेड इंडेक्स। अब ये जेड इंडेक्स क्या चीज़ है, चीज़ों को ऊपर या नीचे शिफ्ट करने के काम आती है। मैं आपको प्रैक्टिकली ज़्यादा अच्छे से समझाऊंगा इसको, ठीक है, थोड़ी देर आप रुक जाओ। तो मैंने इसको टेन दे दिया, कोई भी एक छोटी सी वैल्यू दे देना, वन दे देना, माइनस वन दे देना, फर्क नहीं पड़ता। ये करके मैं इसको रिफ्रेश करता हूं तो कुछ भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो एक सुई बन करके तैयार हो चुकी है हमारी। नाउ ऐसे ही हमें बाकी सुई को तैयार करना है तो कुछ नहीं है उसके लिए, इसी कोड को यहाँ से कॉपी कर लो। आवर्स का सुई रेडी है, मिनट्स का बनाते हैं। तो उसके लिए हमने क्या रखा हुआ है, एम आई एन रखा हुआ है, राइट। सब कुछ वही है, पोजीशन भी वही रहेगा, सब कुछ वही रहेगा, लेकिन विड्थ थोड़ी सी कम कर देते हैं, चार पिक्सल्स, और मिनट की सुई थोड़ी सी बड़ी होती है तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, हंड्रेड पिक्सल्स कर सकते हैं इसकी हाइट को। एंड कलर वगैरह सब वही रख रहा हूं मैं, और यहाँ पे आके रिफ्रेश करके दिखाऊं तो आपको देखोगे कि यहाँ पे वो सुई आ चुकी है। ऐसे ही हमें सेकंड्स के लिए बनाना है, तो यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ इसको और यहाँ पे आ जाता हूँ और यहाँ पे आके मैं पेस्ट कर देता हूँ। सेकंड्स के लिए क्या नाम रखा हुआ है हमने, एस ई सी रखा हुआ है। अब इसको और कम कर देते हैं और इसको दो पिक्सल कर देते हैं, और जो ये है या तो 125 कर लो या 150 कर लो, बस वो थोड़ा घड़ी से बाहर ना निकले। तो लेटेस्ट से अगर मैं इसको 150 पिक्सल कर दूँ तो एक पतली सी लाइन बन के आएगी। सी दिस, इस जगह पे आ गई है। अब मुझे सारी चीज़ों को यहाँ बीचों बीच करना है इस जगह पे, तो उसके लिए वही जो मैंने यहाँ से गायब कर दिया अपने कोड को, और मैं भूल भी चुका हूँ एक्चुअली कि वो क्या था जो मैंने यहाँ से हटाया। तो जहाँ तक मुझे याद है हमारा एक डिस्प्ले लगा हुआ था इस जगह पे आवर्स, मिनट्स और सेकंड में, और डिस्प्ले के अंदर हमने फ्लेक्स लगा रखा था, राइट। और इसके साथ साथ हमने जस्टिफाई कंटेंट भी यूज़ किया था। तो जस्टिफाई कंटेंट मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सी ओ एन, और जस्टिफाई कंटेंट हमारा लगा हुआ था एक सेंटर। होप सो सिर्फ यही दोनों लाइनें थी। और यहाँ पे आकर के अगर मैं सेव करके रिफ्रेश करके चेक कर रहा हूँ तो वे इस तरीके से आपकी अलाइनमेंट हो जाएगी, ठीक है। उम्मीद करता हूं आपको यहां तक तो कोई डाउट नहीं होगा। अब मुझे एक्चुअली कोई रिक्वायरमेंट नहीं है इसके आउटलाइंस की, तो मैं आउटलाइन को हटा देता हूं। ये जो वन पिक्सल लगा रखा है इस लाइन को ही मैं कमेंट आउट कर देता हूं।
और सेव किया मैंने कमेंट आउट करके, और लास्ट में जाते हैं। सेव करने के बाद यहाँ पे मैं आता हूँ और रिफ्रेश करता हूँ, और जेड इंडेक्स की वैल्यूज हम चेंज करना भूल गए। पहले की टेन है, उसके ऊपर हमारी दूसरी वाली घड़ी रहने वाली है, लेटेस्ट से उसको मैं यहाँ पे इलेवन कर देता हूँ, सुई रहने वाली है, और इसको मैं ट्वेल्व कर देता हूँ। तो वैल्यू जितनी बड़ी होगी चीज़ें उतनी ऊपर दिखेंगी, और जिसकी वैल्यू कम है वो पीछे चली जाएंगी। फिलहाल ब्लैक कलर है इसलिए आपको फर्क नहीं मालूम पड़ रहा होगा, बट, uh, मैं दिखाता हूँ आपको। ये जो सर्कल है आप देख सकते हो, इसका यहाँ पे आप आउटलाइन नहीं देख सकते। अगर मैं इसकी जेड इंडेक्स बढ़ा दूँ, सबसे ज़्यादा कर दूँ, तो ये सबसे ऊपर आ जाएगा। दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ पे मैंने देखा कि जेड इंडेक्स हमने कहाँ लगा रखा है सबसे पहले, तो मैं नोटिस कर पा रहा हूँ जेड इंडेक्स यहाँ लगी है टेन। अगर मैं इसको हंड्रेड करके सेव कर दूँ, ऑलराइट, ये वो नहीं है, मैं वापस टेन कर रहा हूँ और देखें हम जो हमने बना रखा है क्लॉक बिफोर, आई थिंक ये वाइट कलर वाला, यस यही है। तो अगर मैं इसको कॉपी करके इसमें एक जेड इंडेक्स लगा दूं, बाय डिफॉल्ट मान लेते हैं हमने टेन रखा हुआ है, तो इसको मैं नाइन कर देता हूं और सेव किया तो आपको कोई फर्क नहीं मालूम पड़ेगा। लेकिन अगर मैं नाइन की जगह नाइन्टी कर दूं, जो कि जेड इंडेक्स की हाईएस्ट वैल्यू है हमारे डॉक्यूमेंट के हिसाब से, तो वो सबसे ऊपर आएगा। समझ रहे हो ना इस बात को? डेट्स वाई उसकी अलाइनमेंट मैंने कुछ इस तरीके से की हुई है, तो इस जगह पे हमें जरूरत नहीं है। अब आपको जेड इंडेक्स समझ में आ चुका होगा। तो मैं इसको सेव कर रहा हूं और सबसे लास्ट में आ रहा हूं मैं, वापस पीछे भेज दिया और यहां पे आते हैं, बन करके बिल्कुल तैयार है। अब जो हमें करना है वो है हमारी JavaScript की कोडिंग, ताकि हमारी जो घड़ी है ना वो थोड़ा सा काम भी करे और सिस्टम की चीज़ें भी उठाए। मेरे भाई एक बार और रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, बहुत ज़्यादा टाइम हो गया मुझे वीडियो बनाते हुए, मेरा गला बहुत दुख चुका है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो यार, और कमेंट कर देना अलग से। लाइव चैट तो उड़ जाता है बाद में, तो मेक श्योर प्लीज़ इस वीडियो के ऊपर कमेंट कर देना अलग से, ताकि बाद में लोग देख सके। और बाकी वीडियोस के लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, बहुत कुछ करा रखा है, तो प्लीज़ आप लोग शेयर शेयर करके थोड़ा सा सपोर्ट भी करो मेरे चैनल को, ठीक है। और उम्मीद करता हूँ आपसे मुझे सपोर्ट मिलेगा। तो अब जरा इसकी वर्किंग बनाते हैं और देखते हैं कि ये किस तरीके से ऐसा घूमेगा और ये काम करेगा with the help of JavaScript. बहुत सिंपल सी चीज़ है, वो इतना कुछ टफ नहीं है। तो JavaScript की कोडिंग करते हैं हम लोग इसके लिए, और जो मेरा फोल्डर है उसके अंदर मुझे JavaScript की एक फाइल बनानी पड़ेगी, सेपरेट फाइल बनाऊंगा, ज़्यादा कोड तो वैसे नहीं है। तो फाइल में जा करके मैं यहाँ पे न्यू फाइल सेलेक्ट कर रहा हूँ और फाइल में जा करके सेव एज, यहाँ से ऑल डॉक्यूमेंट्स, और इसका नाम आप जो मर्जी रख लेना। लेटेस्ट से क्लॉक की वर्किंग इसी के अंदर कोड होगी तो मैं वर्किंग लिख रहा हूँ। डॉट के बाद जेएस होना चाहिए, ये थोड़ा सा ध्यान देना, और इसको सेव कर लोगे आप। यहाँ पे आपके फोल्डर के अंदर एक फाइल बन जाएगी उस नाम से, दिखने में कैसा भी हो सकता है, फर्क नहीं पड़ता, हो सकता है जेएस लिखा हुआ रहा है अजीब सा। ऑलराइट, सो इसके अंदर हमारी क्लॉक की वर्किंग की जो कोडिंग है वो होने वाली है। अब जाहिर सी बात है ये एक सेपरेट फाइल है तो इससे भी लिंक करना पड़ेगा, तो आप इंडेक्स पेज पे आ जाओगे और डिव टैग जहाँ पे आपने क्लोज किया है, इसके बाद आप एक स्क्रिप्ट टैग लगा देना।
Script S R C source equals to, एक ही फोल्डर में पड़ा हुआ है, नाम क्या है, W R K I N G working dot JavaScript की फाइल है। और इसके बाद आप अपने स्क्रिप्ट टैग को यहाँ पे क्लोज कर देना, ठीक है। तो स्क्रिप्ट टैग को आपको क्लोज कर देना है, आपकी फाइल लिंक हो गई है। खैर वर्किंग काम करेगी नहीं करेगी उससे आपको मालूम पड़ जाएगा कि ये लिंक हुआ भी है सच में या नहीं हुआ है। कुछ वेरिएबल्स बना रहा हूँ मैंने, लेट, वेर और कॉन्स्ट के ऊपर भी ऑलरेडी JavaScript के प्लेलिस्ट के अंदर बहुत डिटेल में वीडियो करा रखी है। यहाँ पे मैं ले रहा हूँ H O U R hour equals to और कंट्रोल एस से एक बार सेव कर देता हूँ। इसके बाद मैंने यूज किया document dot get, not hat, it's get, get element by ID. यहां पे ध्यान देना एलिमेंट का ई कैपिटल होगा, बाय का बी कैपिटल होगा और आईडी का आई कैपिटल होना चाहिए, वरना चीजें काम नहीं करेंगी। इसके अंदर आपको सिंगल कोट लगाना है और इसके अंदर आपको एच आर लगाना है। अब ये एच आर क्या चीज़ है, इंडेक्स फाइल में ये जो आपने आईडी दे रखी है वो है। अगर आपने आईडी में कुछ और लिख रखा है तो वही चीज़ आप यहाँ लिखोगे। तो मैंने इसको क्या कहा कि भाई जरा इस चीज़ को पिक कर ले, ठीक है, और इसके बाद आपका सेमीकोलन आ जाएगा। सिंपल सी चीज़ है। और इसके बाद आपको दो और कॉपी बना लेनी है। आवर्स के बाद आपका क्या रहेगा, आवर्स के बाद आपका रहेगा minute, M I N U T E. Minute के अंदर आपका क्या रहेगा, उसका नाम हमने क्या दे रखा है, एम आई एन दे रखा है, राइट। और इसके बाद आपका क्या है, S E C O N D, seconds है। इसको हमने क्या नाम दे रखा है, एस ई सी नाम दे रखा है, ठीक है। तो मैंने कहा भाई जरा उन तीनों चीज़ों को उठा ले और इस बॉक्स को बेसिकली पिक कर ले, हमें इसके अंदर कुछ डॉम को मैनिपुलेट्स करने हैं और ये सारी चीज़ें करनी है। एक बार फिर कह रहा हूँ, प्लेलिस्ट ऑलरेडी बने हुए हैं, CSS के प्लेलिस्ट हैं, सर्च इंजन की प्लेलिस्ट है, गूगल की तरह वेबसाइट की प्लेलिस्ट है, आपकी चैटिंग की प्लेलिस्ट है, प्रोजेक्ट्स के प्लेलिस्ट हैं, बहुत कुछ हैं जो आप देख सकते हो और सारे लिंक भी मैं आपको मेंशन कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो वो ऑलरेडी डिटेल में बहुत करा रखा है मैंने, तो मैंने इसको वो चीज़ कही। अब यहाँ पे आने के बाद मैं इसको कुछ और कहता हूँ, जैसे कि मैं न्यू लाइन पे आ गया और न्यू लाइन पे आने के बाद मैंने कहा सेट इंटरवेल, इंटरवेल है, इंटरवेल्स मत ले लेना। और एक ध्यान दो यहाँ पे, ये दो स्टार्ट कर रहा हूँ, क्लोज फिलहाल सिर्फ एक कर रहा हूँ, ठीक है। ये करने के बाद इक्वल्स टू और शिफ्ट के साथ ये वाला सिंबल लगाया और यहाँ पे मैं इस अपने ब्रेसेस को लगा देता हूँ फटाफट से। ऑलराइट, ये करने के बाद मैं यहाँ पे कुछ वेरिएबल्स ले लेता हूँ। लेट अस से लेट डेट इक्वल्स टू और एक नया ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ, न्यू डेट। यहाँ पे जो डेट का डी है वो कैपिटल रहेगा इस जगह पे, और इसके बाद आपको सेमीकोलन लगाना है। आवर्स के लिए हमने एच आर ले रखा है, तो मैंने कहा एच आर इक्वल्स टू, इसके अंदर डेट का कौन सा हिस्सा जाएगा, डॉट गेट। अब मैं JavaScript का एक मेथड आता है हमारे पास जिसके थ्रू वो सिस्टम का डेट खुद ही उठा सकता है, जो हमारे कंप्यूटर की डेट चल रही होती है या लैपटॉप की। मैंने कहा गेट आवर्स, भाई आवर्स को पिक कर ले। बेसिक से मैथमेटिक्स से मैंने कहा इसको मल्टीप्लाई कर थर्टी। मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप वैल्यूज खुद पुट कर लेना मेरे भाई, मुझसे कराओगे तो मैं उल्टा गलत आंसर ही निकाल के दूंगा। सो मैथ्स मेरे बस का नहीं है, ये आप वैल्यूज पुट करके देख लेना, ठीक है, कि क्या कहाँ, कहाँ से आंसर आ रहा है। सो इसके लिए भी सेम चीज़ रहेगी। और इसके बाद मैं इसको दो बार और ले लेता हूँ। यहाँ पे आवर्स का काम हो गया हमारा, और इसके बाद हमारी नेक्स्ट रिक्वायरमेंट क्या रहने वाली है, मिनट्स की, और तीसरी रिक्वायरमेंट क्या रहने वाली है हमारी, सेकंड्स की, राइट। आवर्स, मिनट्स और सेकंड्स की आपकी रिक्वायरमेंट रहेगी। डेट डॉट गेट आवर्स था पहला, और ये हो जाएगा हमारा गेट मिनट्स, और ये हो जाएगा हमारा गेट सेकंड्स। सिंपल, पहले को मल्टीप्लाई थर्टी करना है, दूसरे को आपको यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय सिक्स करना है। मैं, मैंने आपको कहा वैल्यू पुट करके देख लेना सिस्टम के आवर्स को उठा करके कि क्या आ रहा है मल्टीप्लाई करके आंसर। बेसिकली ना हमारा ये घड़ी जो है ये किस तरीके से घूमेगा, ये जो तिलियां हैं ये उसकी कैलकुलेशन है। तो आप वैल्यू पुट करोगे तो आप निकाल लोगे उसको, ठीक है। तो ये चीजें मैंने उसको प्रोवाइड कर दी है। अब यहां पे आने के बाद हमें लास्ट एक काम करना है छोटा सा, जो कि हमारा है H O U R R dot style dot transform. वैसे तो ये आप सीधे सीधे इतना फर्क नहीं पड़ता, ये JavaScript का पार्ट नहीं है, बट इसको है तो CSS का पार्ट, बट इसको हम बड़े आराम से JavaScript के अंदर भी एक्सेस कर सकते हैं कि घुमाना भी है भाई, मेरे उन तीलियों को घुमाना भी है, ठीक है। अगर मैं इसको यहाँ से कंट्रोल एक्स करके सेव करूं और यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करूं तो ये कुछ खास काम नहीं करेगा। मैंने यहाँ पे कहा ना आपको दो स्टार्ट है लेकिन क्लोज एक है, तो बेसिकली वो इस जगह पे क्लोज होगा। सेव करके अगर मैं यहाँ पे आ जाऊं और रिफ्रेश करूं तो ये कुछ खास काम नहीं करेगा, राइट। सो हम चाहते हैं कि ये थोड़ा सा काम भी करे, तो काम के लिए आप क्या लिखने वाले हो यहाँ पे, आप यहाँ पे लिखोगे R dot style dot transform, ठीक है, R's dot style dot transform. अब यहाँ पे आप ये लिखने के बाद आप is equals to single quote के अंदर आपको कुछ चीजें करनी है। अब एक चीज आपको ध्यान देनी है, ये सिंगल कोट यहाँ पे नहीं रहने वाला, आपको यहाँ पे ये वाला सिंबल लगाना है, ध्यान से देख लो ना। ये क्या चीज है, कहां मिलेगा आपको, टैब के ऊपर जो आपका वन टू थ्री फोर लिखा होता है ना, उस जगह पे ये आपको मिलने वाला है। तो इसके अंदर आपको लिखना है, क्या लिखना है, रोटेट की भाई रोटेट करना है, R O T A T E, rotate करना है, रोटेट करना है जेड एक्सिस पे, जेड एक्सिस पे रोटेट करना है। मैंने कहा इसको, और ब्रैकेट के अंदर मैंने क्या कहा, डॉलर, फिर मेरे ये लग जाएंगे, और इसके अंदर मैं इसको क्या वैल्यू प्रोवाइड कर रहा हूं, ये लगाने के बाद अगेन आपको गोल वाले पैरेंथेसिस लगा देने हैं, और इसके अंदर आप लगाओगे आर एच आर, और बाहर आ जाओगे प्लस, अगेन आप यहां पे क्या लिखोगे, अब हमारा मिनट, मिनट स्लैश ट्वेल्व ये आपको लिखना है। इसके बाद आपका एक ये क्लोज और एक ये क्लोज होगा, ठीक है। और इसके बाद आपकी कोई चीज और नहीं आएगी। इसके बाद आप लिखोगे डी ई जी, और डी ई जी लिखने के बाद आप बाहर आ जाओगे, और बाहर आने के बाद आपको क्या करना है, ऊपर एक कॉमा लगाना है और यहां पे आपको लगाना है सेमीकोलन।
सिंपल, आई डोंट थिंक कि आपको इसमें कोई डाउट होना चाहिए। ऑलराइट, सो ये बाहर चला गया बेसिकली, तो ये हट जाएगा हमारा, ये नहीं रहेगा, और ये जो है हमारा एक्चुअली वो अंदर रहेगा, ठीक है। सो ये जो है इसको मैं यहाँ से हटा करके इस जगह पे लगा रहा हूँ। तो पहला लाइन आपका ये रहने वाला है, तो ध्यान से आप देख लेना इस चीज़ को, गलती मत करना यहाँ पे कोई। दो और कॉपी बना रहा हूं मैं, और दूसरा हमारा क्या रहने वाला है, मिनट, राइट। सो यहाँ पे आकर के मैं कहता हूँ एम आई एन मिनट, और तीसरा क्या रहने वाला है हमारा, सेकेंड्स, राइट। सो यहाँ पे आके मैंने एस ई सी कर दिया। रोटेट तो इसको भी करना है, रोटेट जेड हमारा ये भी लगेगा, लेकिन कुछ चीज़ें हमें चेंज करनी है, जैसे कि यहाँ पे हमारा क्या रहेगा, यहाँ से आपको सारी चीज़ें हटा देनी है, और यहाँ पे क्या आएगा आपका, दूसरी वैल्यू रहेगी आपकी मिनट। ध्यान दो क्या बना है ये, एम आई एन, ये डॉलर के बाद आपका आ गया डायरेक्ट मिनट और ये वाली चीज़। और सिमिलरली आपको तीसरी वैल्यू क्या बनानी है, एस ई सी, सेकेंड्स की वैल्यू बनानी है आपको, ठीक है। इतना आपको करना है, और इतना करने के बाद आपको आपके फाइल को सेव कर देना है। सेव करने के बाद आप डायरेक्ट आओगे यहाँ पे और रिफ्रेश करोगे तो देखोगे कि ये थोड़ी सी इसमें कुछ मूवमेंट हुई है, बट एक्चुअली ये काम नहीं कर रहा। अब काम क्यों नहीं कर रहा उसका कुछ एरर ढूंढना पड़ेगा, जाहिर सी बात है कुछ एरर ही आ गया है। सो यहाँ पे हो सकता है मैंने कहीं पे कोई चीज़ मिस कर दी हो, उसे हम फटाफट से ढूंढते हैं और देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम इसमें आ रहा है। ऑलराइट, सो एरर मैंने फाइंड आउट कर लिया है और जहाँ तक उम्मीद है वही एक एरर होगा। यहाँ पे मैं लेट लगाना भूल गया, तो आप सबके आगे एक एक लेट ज़रूर लगा लेना, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लगा देता हूँ लेट और इसके बाद सेव करता हूँ और उम्मीद करते हैं कि इस बार एटलीस्ट ये चले। तो मैं यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करता हूँ, तो अभी भी ये नहीं चल रहा, तो कम से कम हमने एक एरर तो रिमूव कर लिया है, ठीक है। तो आपको लेट यहाँ पे ध्यान से लगा लेना है सबके आगे, ठीक है। ऑलराइट, नेक्स्ट जो मिस्टेक हुई है वो ये है, आवर हमने पूरा लिखा हुआ है लेकिन मिनट हमने पूरा नहीं लिखा। तो यहाँ पे आपका आएगा मिनट और यहाँ पे आपका आएगा सेकंड। इतना करने के बाद आपको रिफ्रेश करना है, तो जैसे ही आप रिफ्रेश करोगे आप नोटिस करोगे कि ये आपका फुल्ली फंक्शनिंग और जो दोनों घड़ियां हमारी है काम कर रही है, बट स्टिल कुछ यहाँ पे मिस्टेक्स हैं। घड़ी की सुइयों को अगर आप ध्यान से देखो तो ये फ्लैट सा है जो कि कुछ खास नहीं लग रहा, उसको भी सही करना चाहूंगा मैं। तो उसके लिए आप स्टाइल में चले जाओगे और तीनों सुई जो है हमारे, इसकी आपकी बॉर्डर रेडियस आपको इसको सही करना है। इंडिविजुअली सबको भी कर सकते हो, आ, क्योंकि जाहिर सी बात है ये स्क्वायर है नहीं, तो बॉर्डर रेडियस अगर आप 50 दोगे तो ये सर्कल तो जाहिर सी बात है नहीं बनेगा। तो इंडिविजुअली देखते हैं हम कर सकते हैं या नहीं, बट हमारे पास एक इंडिविजुअली करने से अच्छा क्यों ना हम यहाँ पे कर दे उस चीज़ को। तो यहाँ पे आकर के मैंने कहा बॉर्डर माइनस रेडियस और 50% आपको कर देना है। ये करने के बाद आप सेव करोगे और रिफ्रेश जैसी करोगे तो ये काम नहीं करेगा, पता नहीं अगेन यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है। सो मैं यहाँ से भी इसको हटा रहा हूँ। तो ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ से उस चीज़ को हटा करके हम इंडिविजुअली कर सकते हैं। जो हमारे आवर्स हैं, ओके, जो हमारा आवर्स है ना, इस जगह पे अगर हम आते हैं तो इस जगह पे भी हम बॉर्डर रेडियस लगा सकते हैं, ठीक है, अगर वो वहाँ काम नहीं कर रहा है तो। अगर आप यहाँ पे आकर के 50% कर दोगे और इसको सेव करोगे, यहाँ पे आओगे रिफ्रेश करोगे तो आप नोटिस करोगे कोई एक सुई, ये वाली सीधे थोड़ा अच्छा ये हो गया, यहाँ से जो है ना काफ़ी अच्छा बन गया है और एक थोड़ा सा टाइम भी इसका चेंज हुआ। बस इसी लाइन को मैं यहाँ से करता हूँ कॉपी और बाकी दोनों सुइयों में पेस्ट कर देता हूँ। तो मैं मिनट्स में कर रहा हूँ और सेकंड्स में जा करके कर देता हूँ। तो थोड़ा सा ना अच्छा होना चाहिए, जाहिर सी बात है बनाते हैं तो परफेक्शन के साथ बनाएंगे। सो सी दिस, काफ़ी एक अच्छा डिज़ाइन बना है, मुझे बहुत टाइम लग गया। खैर मुझे रिकॉर्डिंग में तो दो घंटे लग गए हैं, एडिट करके पता नहीं कितना टाइम लगेगा इसमें और कितना देर का वीडियो आपको मिलने वाला है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और ज़रूर आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक करें और इन वीडियोज़ को जा करके भी सीखें, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको। मेरी इस मेहनत के लिए लाइक ज़रूर करें और मेरे भाई अलग से कमेंट भी कर देना ताकि बाद में लोगों को दिखाई दे। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.